हेलो फ्रेंड्स, आज हम hajari Prasad द्विवेदी जी के कथनों को देखेंगे। नाना प्रकार की धार्मिक साधनाओं, कलात्मक प्रयत्नों और सेवा भक्ति तथा योग मूलक अनुभूतियों के भीतर से मनुष्य उस महान सत्य के व्यापक रूप को क्रमशः प्राप्त करता जा रहा है, जिसे हम संस्कृति शब्द द्वारा व्यक्त करते हैं। पंडिताई भी एक बोझ है, जितनी ही भारी होती है उतनी ही तेजी से डुबोती है। जब वह जीवन का अंग बन जाती है तो सहज हो जाती है, तब वह बोझ नहीं रहती। अगला है, प्रवृत्तियों को दबाना नहीं चाहिए, उनसे दबना भी नहीं चाहिए। अगला है, पुरुष स्त्री को शक्ति समझकर ही पूर्ण हो सकता है, पर स्त्री स्त्री को समझकर, शक्ति समझकर अधूरी रह जाती। प्रेम बड़ी वस्तु है, त्याग बड़ी वस्तु है और मनुष्य मात्र को वास्तविक मनुष्य बनाने वाली ज्ञान भी बड़ी वस्तु है। अगला कथन है, भारतीय जनता की विविध साधनाओं की सबसे सुंदर परिणति को ही भारतीय संस्कृति कहा जा सकता है। अगला है, मनुष्य की जीवनी शक्ति बड़ी निर्मम है, वह सभ्यता और संस्कृति के वृथा मोह को रौंदती चली आ रही है। अगला है, मनुष्य के भीतर नाखून बढ़ा लेने की जो सहजात प्रवृत्ति है वह उसे पशुत्व का प्रमाण है। उनके काटने की जो प्रवृत्ति है वह मनुष्यता की निशान। मनुष्यता में जो मनुष्यता है उसे पशु से अलग कर देती है, वही आराध्य है। क्या साहित्य और क्या राजनीति, सबका एकमात्र लक्ष्य इसी मनुष्यता की सर्वांगीण उन्नति है। अगला है, माया का जाल छुटाए नहीं छूटता है। यह इतिहास की चिरोद्घोषित वार्ता सब देशों और सब कालों में समान भाव से सत्य रही है। अगला कथन है, मैं स्त्री को, स्त्री शरीर को देव शरीर के समान पवित्र मानता हूँ। तो दोस्तों, ये कथन आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि और आपको वीडियो मिले।